वास्तो सास्त में कई ऐसे नियम बताया गए हैं जिनको रखने से खर्मा खुश्राली का बातवरान देता है इसी प्रकार तदर घर के दरवाजे के पीछे बूल से भी पप्टे नहीं टांगना चाहिए यह सा क्यों कि यह जानते हैं भारती तरस्ति में अनेक प्रकार के सास्त कह गए उसमें से एक सास्त रिडियों वास्तो सास्त रहे जो कि घर के उस पर संबंद में कहा गया था घर की वस्तू तदा सामान की देख रेक तदा उसे रखने के पर कहा गया है इसमें बहुत सारे उपाई भी बताएं जिससे कि सक कर utgudible यहां फुरस है कि हम रोज्य लोज्ड़ गलती लुग करें कि प्रवाज़ हैं a और गन्दे वस्त्र फटना दिखें उसके ऊफ़ा पर करते हैं ग fork जाते हैं और हम आपने गन्दे कपड़े काल कर जो बहने कपड़े पर कि长ग कर लगे रहे उन पर टांग देते हैं जिसे हमाएं गंदे वस्तर किसी और को न दिखें तथा उसमें गंदगी प्रतीक ना हो पंतु यह अट्यादिक गलत कहा गया है कि घर के उपर जो दरवाजा होता है जवार होता है जवार पर के शीष पर देवी लक्षमी का निवास होता ह तथा उस पर अगर गंदगी रख करेंगे तो उसे ही प्रसंद देवी देवता थोड़ी बातों में प्रसंद हो जाते हैं तो उसी प्रकार यदि गंदगी रखी जाती हो देवी लक्षमी का तो नियम है कि जहाँ पर सात्रिक होता होती है जहाँ पर सफाई होती है महाँ प के ज्वारों उपर अपन गंदे Guide ऊंदेक करकर के उनको अ प्रहषक्षने करते हैं तवह घर के दर्वाजे के तीछे रहने से अनेक प्रकार की हानिया होती है जिस्में से एक हानिय कही गई इसे की सिभी कपड होती हैं पूर अनेक प्रकार के कश्ट आधी उत्द होते था नाकायात्मक्ता उर्जा बनी रहती हैं इसलिए घर के दर्वाजे के पीछे की कपड़ें गंदे कपड़ें नह टांगे तरह देविमान का प्रसन्यता के लिए दर्वाजे की सफाई तका घर की सफाई रखें